हेलो दोस्तों तो दोस्तों आज हमने बनाई है मीठी सेवई और इसको हमने सर्व किया है chocolate के साथ। आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने इसको सर्व किया है और ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल रेसिपी है, बहुत ही ज़्यादा आसान है, आप बहुत ही आसानी से इसको घर में बना सकते हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल make the food में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमने काजू और बादाम को काट के रख लिया है और अब इसको हमने रोस्ट करना है। तो देखिए कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है और इसमें हमने देसी घी डाला है। तो तकरीबन इसको दो से तीन मिनट तक हमको रोस्ट करना है। हिलाते रहिए इसको, जलने नहीं देना है, केवल अच्छे से इसका रोस्ट करना है इसको हमें। तो दोस्तों देखिए कितने अच्छे से ये रोस्ट हो रहे हैं, जलाना बिल्कुल नहीं है इसको, चलाते रहना है इसको। तो देखिए दोस्तों दो से तीन मिनट हो चुके हैं और काजू और बादाम हमारे अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, तो इसको अलग निकाल लेते हैं। तो चलिए अब हमने जो अपनी सेवई है इसको हमने रोस्ट करना है, क्योंकि हमने रोस्टेड सेवई नहीं ली है। अगर आपने रोस्टेड सेवई पहले से ली है तो आपको रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो उसी घी में हमको इसको भी रोस्ट कर लेना है। अब इसमें हम डाल रहे हैं तीन इलायची, साबुत इलायची हमने डाली है, आप इलायची पाउडर का भी प्रयोग इसमें कर सकते हैं। तो अच्छे से इसको आप मिक्स कर लेना है। इसको भी हमने दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसी तरीके से चलाते हुए रोस्ट करना है। तो देखिए कितने अच्छे से हमारी जो सेवई है वो रोस्ट हो रही है। अच्छे से इसको हमने भून लेना है। तो आप देख सकते हैं कलर इसका चेंज हो जाएगा हल्का हल्का। तो इतना ही हमको इसको भूनना है। अब इसमें हम डाल लेते हैं दूध। तो देखिए दूध जो हम यूज़ कर रहे हैं, हमने डेढ़ लीटर इसमें दूध यूज़ किया किया है। तो चलिए दोस्तों दूध भी हमने इसमें डाल लिया है और अच्छे से हमको दूध को सेवई के साथ मिक्स करना है। तो इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से इसको इसके साथ मिक्स कर लेना है हमने। तो देख सकते हैं दोस्तों कितने अच्छे से ये मिक्स हो रही है अब। और अब दूध में उबाल आने देना है, जिससे कि सेवई भी उसके साथ अच्छे से पक जाए और सॉफ्ट हो जाए। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारे सेवई पक रही है। इसी तरीके से बीच बीच में इसको चलाते रहिए, नीचे नहीं लगने देना है इसको। तो इसको देखिए 20 मिनट लगभग पकते हुए हो चुके हैं और कितनी गाढ़ा हो चुका है देखिए दूध। तो इसी तरीके से आपको तकरीबन 20 से 25 मिनट तक इसको अच्छे से उबालना है। तो चलिए दोस्तों इसमें आप चीनी डाल लेते हैं। तो चीनी आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा चीनी पसंद है तो ज़्यादा डाल सकते हैं आप, और कम पसंद है तो आप कम डाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों चीनी भी हमने इसमें डाल ली है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। और दोस्तों अब बारी आ गई है, हमने जो हमारे काजू और बादाम थे हमने रोस्ट करके रखे थे वो इसमें डाल लेते हैं।
तो चलिए इनको भी अब मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। और इसी के साथ हम इसमें डाल रहे हैं किशमिश। देखिए इसका भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है और अच्छे से इन सबको अच्छे से हमने को मिला लेना है अब। तो देख सकते हैं दोस्तों, जो सिवई है हमारी बहुत ही अच्छे से पक चुकी है अब और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी है और दूध भी बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है इसके साथ। तो दोस्तों बनकर तैयार है हमारी जो हमने सिवई बनाई है, देख सकते हैं आप इसको कितना अच्छा इसका टेक्सचर आया है। तो इसी तरीके से आपको ये बनानी है। तो चलिए दोस्तों इसको आप सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए हमने इसमें एक देखिए इस तरीके से हम गिलास ले रहे हैं एक, और जो चॉकलेट सिरप आता है आप साइड में उसको इस तरीके से डाल सकते हैं। इससे थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगती है और बच्चे इसको शौक से खा लेते हैं। आप लेयर वाइज भी इसको बना सकते हैं, एक लेयर डाल के उसके ऊपर सेवई डाल के भी आप इसको बना सकते हैं। और सेवई जो है आपको ठंडी करने रख लेनी है पहले से, अगर गर्म सेवई इसमें आप डाल देंगे तो तुरंत ही मेल्ट हो जाएगी और सारी नीचे इकट्ठा हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से हमने इसमें डाल लिया है ये। अब जो हमारी सेवई है जो हमने ठंडी करने को रखी हुई थी उसको इसमें रखना है। तो एक स्पून की हेल्प से आपको अच्छे से उसको मिलाकर इस तरीके से गिलास में डाल लेना है। तो आप ट्राई कर सकते हैं, अगर आप किसी को पसंद नहीं आती है सेवई तो आप इस तरीके से उनको खिला सकते हैं, क्योंकि चॉकलेट का इसमें स्वाद आता है तो उनको ये ज़रूर पसंद आएगी। तो आप भी इसको ट्राई कर सकते हैं घर में और आप अपनी क्रिएटिविटी के हिसाब से भी इसको बना सकते हैं। तो दोस्तों इसको सिंपल भी हम खा सकते हैं, सिंपल भी बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी होती है और इस तरीके से भी आप इसको खा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों कितने आसानी से हमने ये बनाई है। आप भी इसको ट्राई ज़रूर करिएगा और हमें बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। और दोस्तों हमारे आई बटन पे भी जो हमने पहले वीडियो बनाए हैं वो वीडियो भी आ रहे हैं हमारी रेसिपी के, और एंड स्क्रीन पे भी हमारे वीडियो आएंगे, आप उन वीडियो को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों बनकर तैयार है हमारी चॉकलेट सेवई। तो हमने पहले भी बनाकर रखी हुई थी ये, तो इसको सर्व कर लेते हैं। अब देखिए सिंपल भी हम सर्व कर रहे हैं और चॉकलेट के साथ भी इसको सर्व कर रहे हैं। आप किसी भी तरह से इसको खा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ अपने चैनल मेक द फूड में बहुत जल्द। थैंक यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।